Hello friends, welcome to exam help आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में करोना वाइरस से जुड़े हुए important समचारों की सबसे पहले जानेंगे हिमाचल प्रदेश में करोना के नए मामले काम पर सामने आये हैं और टोटल कितने मामले हो चुके हैं हिमाचल प्रदेश में इसके अलावा जानेंगे हिमाचल प्रदेश में प्रिवान सिवाय यानी बस्ते शुरू करने पर सरकार क्या विचार भी मर्श कर रही है और कब से हिमाचल प्रदेश में परिवान सिवाएं शुरू हो सकती है तो दिखे फुल इंफॉर्मिशन के लिए वीडियो के लास तक बने रहे हैं और यदि आप पहली बार इस चैनल से जुड़ रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो दिखे सबसे पहले जान लिते हैं कि हिमाचल प्रदेश में करोना के नए मामले काम पर सामने आए हैं और टोटल कितने मामले हो चुके हैं हिमाचल प्रदेश में करोना वाइरस की बढ़ती जा रही है गुरुवार को प्रदेश में क्रोना वाइरस के साथ और पॉस्टिव माम्बले सामने आए हैं इस में से दिल्ली से चार मई को अपने घर पाउंटा साइब लोटी 30 वर्षिय महिला उसकी 7 वर्षिय बेटी खांगडा जिले के घुरकंडी में मुंबई स 9 माई को लोटी 24 वर्षिय महिला और शिला चौक निवासी 57 वर्षिय महिला शामिल है सिर्मोर की पाउंटा साइब में महिला अपने माई के दिल्ली से पत्ति और दो बच्चों के साथ वापिस पाउंटा पहुंचे थी परिवार होम क्वार्टिन था 12 माई को इनकी रेंड घुरकंडी में सामने आए क्रोना पॉस्टिव महिला मुंबई में सौफ्टवेर कंपनी में काम करती थी इसके लावा बिलासपूर में दो नए केस सामने आये हैं और बिलासपूर जिले में दे राथ होम क्वार्टिन पर चल रहे दो व्यक्तियों की रिपोर्ट पॉस्ट इसके लावा दूसरा दिल्ली से आए संक्रमित चालक के संपर्क में आया 43 वर्षिय व्यक्ति शरी नेनदेवी क्वार्टिन सेंटर में रखा गया था इसकी रिपोर्ट भी पॉस्टिव पाए गई है इसके लावा देखिए हमिरपुर में एक संक्रमित पाए गया है ककड के सीरी गाओं में एक पचास वर्षिय व्यक्ति भी कुरोना पॉस्टिव पाए गया है और देखिए इसके लावा हिमाचल प्रदेश में अब सक्रिया संक्रमितों की कुल संख्या 33 महुच गई है और राज्या में अब तक चोतर कुरोना पॉस्टिव माम्बले सामने आ चुके हैं और कुरोना से अब तक हिमाचल प्रदेश में दो की मौत हो चुकी है और 35 लोग सवस्टों कर घर चले गए हैं अब बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में परिवान सेवाओं को शुरू करने पर सरकार क्या विचार विमर्ष कर रही है तुदिकी हिमाचल समाजिक दोरी के चलते ये किया जा रहा है प्रिवान विवाग ने इसका प्रारोप त्यार कर लिया है प्रिवान निगम की बसों में 50 फिस सदी यात्री बैठेंगी लेकिन नीजी बस संचालकों को इससे घाटा हो सकता है क्योंकि ये संचालक पहले ही घाटे की मार जेल र लिकारियों से प्रिवान सेवाओं को लेकर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माद्यम से विचार विमर्श किया है ओफसरों के ने सुजाव दिया है कि बसों की हर सीट पर सवारियों को क्रोना की जानकारी दी जाएगी बस अड़ों पर सेनिटाइजर की व्यवस्ता होगी और यात्रियों को लाउड स्पिकर के माद्यम से क्रोना से बचाव और उपाय के बारे में अवगत करवाय जाएगा बताय जा रहा है कि बसों का किराया डेट गुना बढ़ सकता है अफसरों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के बाद प्रिवान मंतरी गोविंद ठाकुर ने शोशल मीडिया पर प्रिवान सेवाओं को लेकर जानकारी सांजा की है और उन्होंने जानकारी दी है कि लोकडाउन 4 में बस शेवाएं हिमाचल प्रदेश में शुरू हो सकती है यानि जब भी हिमाचल प्रदेश में लोकडाउन 4 की गोशन होगी तो लोकडाउन 4 में हिमा प्रिवान सिवाओं को शुरू कर सकती है। झाल